समाधान।
माता-पिता को भी टेंशन रहता है और ख़ास करके जो लड़कियाँ हैं, जो बाहर जाना तो होगा ही, चाहे वो अध्ययन के लिए जाएँ, चाहे कार्य के लिए जाएँ, ऐसे में स्वयं में सुरक्षा की भावना कैसे महसूस कर सकती हैं?
बहुत अच्छी एक प्रैक्टिकल ज्वलंत बात है ये, और इस पे सभी को बहुत अच्छी रोशनी की आवश्यकता है। हम सभी को जो स्पिरिचुअल नॉलेज मिली है, मैं उसी के आधार से इसका समाधान दूंगा। हमारे यहाँ छोटी-छोटी कन्याएं समर्पित हुई हैं और शिव बाबा ने उन्हें शिव शक्ति बना दिया है, उनके सोए हुए स्वमान को जगा दिया है और एक बहुत अच्छी बात मिल गई है हम सभी को, हमें मिली, हमारी छोटी कन्याओं को मिली, माताओं को मिली कि तुम्हारे वाइब्रेशंस अगर बहुत सुंदर होंगे तो दूसरों को तुम्हारे बारे में गलत फीलिंग्स, गलत संकल्प नहीं आएंगे। मुझे याद है, मैं जब बहुत छोटा था तो आबू के जंगलों में अकेला घूमने जाया करता था। 20 साल की आयु थी मेरी, तो डर तो लगता है, कहीं पता था यहाँ चीता होता है, कहीं यहाँ भालू होता है। तो मुझे बाबा की एक बहुत सुंदर बात मिली, मैं अपनी बहनों को वही सब कहना चाहूँगा कि अगर तुम योग युक्त रहती हो तो किसी को तुम्हारे बारे में संकल्प भी नहीं उठेगा। तो ये ठीक है कि आज का माहौल थोड़ा निगेटिव हो गया है और माँ बाप का डरना बिल्कुल स्वाभाविक है, लेकिन हमारे पास ऐसी भी बहुत सारी कुमारियां हैं, मेरे साथ भी हैं, मुझे उन पे ऐसा कॉन्फिडेंस रहता है वो संसार में अकेली कहीं भी घूम आए, कोई उनकी तरफ देखेगा भी नहीं, क्योंकि उनका अपना चरित्र, उनकी अपनी पवित्रता बहुत स्ट्रोंग है। तो विश्वास बढ़ाना पड़ेगा और इतने डर की भी आवश्यकता नहीं है। मैं एक सुंदर सा फॉर्मूला सबके सामने रखता हूँ। हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारे हर संकल्प में क्रिएटिव एनर्जी है। जो संकल्प हम बार-बार करेंगे उसको हम क्रिएट करेंगे। घर से आप निकल रही हैं और आपके मन में एक भय है कहीं कुछ हो ना जाए, और आपके कदम ही डर के साथ उठ रहे हैं, तो आप निगेटिव एनर्जी फैला रहे हैं और देखने वालों को उसका प्रभाव होगा और उनको वैसे ही थॉट्स आएंगे। आप बिल्कुल लगन से चलो, मेरे साथ तो भगवान है, सर्वशक्तिमान है। जो आपके पावरफुल वाइब्रेशंस होंगे वो दूसरों के निगेटिव वाइब्रेशंस को समाप्त करेंगे। और माँ बाप को भी अपने बच्चों में बहुत कॉन्फिडेंस रखना चाहिए। होता क्या है कि माँ बाप कुछ ऐसी चीज़ें देख लेते हैं अपनी लड़कियों में जिनके कारण उन्हें थोड़ा भय सताता है कि भाई इनका चलना या देखना या सुनना या इनके टोटल एक्सप्रेशंस, लेकिन आप बहुत स्ट्रांग हो जाएं तो वास्तव में आप सदा सुरक्षित रहेंगे और कहाँ तक डरेंगे।